मौब लिंचिंग का प्रावधान भी किया है मौब लिंचिंग घूनित अपराद है और उसको हम नए कानून में फांसी की सजा का प्रावधान करकर इंक्लूड कर रहे हैं 18 वर्ष से कम उम्र की महिला के बलातकार से समन्भी प्रोविजन में हम बदलाव करें अब पॉक्सो एपलाई करें न करें बलातकार करने मात्र से पॉक्सो की सभी धाराएं ये नियाई सहीता के माध्यम से लागू हो जाएगी और उनकेशन 18 वर्ष से कम आवी की बच्चियों के मामले में आज जीवन कारवास और मृत्यू दंड का प्रावधान हमने किया है इस साथ बलातकार में फिर से भांसी की सजा को हमने यहां पर रखाए पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने इत्यासिक नीन किया है कि राजद्रो की धारा 124 कप को पून तया समा इसको हटाने का काम हमने राजद्रो की जगे बेश द्रो की पीटी रखाए इस अब यह देश आजाद हो चुका है लोगतांत्रिक देश है सासन की टिका तो कोई भी कर सकता है किसी को भी करने का अधिकार है इसके लिए इस देश में अब किसी को जैल में नहीं जाना पड़ेगा चाहे हमारा सासन इस देश में धेर सारे मुकदम हैं, देश को हिला देने वाले मुकदम हैं, चाहे बंबई बंबलास्ट हो या कोई, और वो लोग पाकिस्तान में या कहीं और देशों में सरन लेकर बैठे हैं, ट्राइल नहीं चलती है, मानेवर अब इनके यहां आने की जरूरत नहीं है, 90 द जन्मटिप्टिक, आतंकवाद की व्याख्या अब तक किसी भी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के कानून में नहीं थी, पहली बार मोदी सरकार आतंकवाद को अब व्याख्याईत करने जा रही है, जिससे इसका कोई लूफोल्स उठाकर आगे फाइदा न ले पाए